नमस्कार, मैं रेखा आप सबका स्वागत करती हूँ BABA RASHTRIYA NEWS में। बढ़ते हैं खबरों की ओर। विस्थापित संघर्ष समिति डीवीसी कोनार डैम का हुआ गठन। रामचंद्र ठाकुर अध्यक्ष, घनश्याम महतो सचिव व चमन ठाकुर बने कार्यकारी अध्यक्ष। 25 सदस्यों की कमेटी का हुआ गठन। गोमिया प्रखंड के चतरोचट्टी पंचायत अंतर्गत हरिजन आदिवासी उच्च विद्यालय तिस्कोपी में विस्थापित संघर्ष समिति डीवीसी कोनार डैम के कमेटी गठन हेतु डीवीसी कोनार डैम के विस्थापितों की एक बैठक चमन ठाकुर के अध्यक्षता में संपन्न हुई। इस बैठक का संचालन युवा नेता चेतलाल महतो ने किया। इस बैठक में गोमिया प्रखंड और विष्णुगढ़ प्रखंड से विस्थापितों ने भाग लिया। विस्थापितों के इस बैठक में मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित पूर्व छात्र नेता सह सीटू नेता राकेश कुमार सिंह ने कहा कि डीवीसी कोनार डैम के विस्थापित कई दशकों से अपने हक एवं अधिकार से वंचित हैं। वे लोग संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन आज तक डीवीसी कोनार डैम के विस्थापित होने के नाते इन विस्थापित परिवारों को उनका अधिकार नहीं मिला। एक तरफ कोनार डैम की स्थापना के समय इनकी जमीन चली गई, इनके जमीन पर कोनार डैम बना दिया गया, जिस जमीन पर वो खेती बाड़ी करते थे, अपना जीवन यापन करते थे। जमीन जाने के बाद उस जमीन के बदले जो उन्हें मुआवजा मिला, विस्थापित नीति के तहत उन्हें जो अधिकार मिलना चाहिए वह नहीं मिल रहा है। डीवीसी कोनार डैम से सटे गांव जो आज विकास से कोसों दूर है, लोगों को उम्मीद थी कि डीवीसी कोनार डैम की स्थापना के बाद जब हमारी जमीन पर कोनार डैम की स्थापना हो रही है, डीवीसी हमारे गांव का विकास करेगी, शिक्षा, चिकित्सा, पेयजल, सड़क आदि चीज़ों की व्यवस्था करेगी। लेकिन डीवीसी स्थापना के लगभग 60-70 वर्ष के बाद भी आज यहाँ के लोगों को अपने अधिकार के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। यह बहुत ही दुखदाई और चिंता का विषय है। उन्होंने कहा कि अब सभी विस्थापित परिवार एक हो जाएं, हम आपके अधिकार के लिए आपके आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए आए हैं। उन्होंने कहा कि प्रबंधन जब बहरी हो जाती है तो उसे सुनाने के लिए आंदोलन ही हमारा रास्ता है। बैठक में उपस्थित किसान नेता विनय महतो ने कहा कि डीवीसी जिन किसानों की जमीन पर कोनार डैम की स्थापना की है, वही जमीन किसानों की पूंजी थी, आज वह पूंजी भी चली गई। उन्होंने कहा कि जमीन हमारा अधिकार, तुम्हारा या नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि हम किसान और विस्थापित एक साथ मिलकर डीवीसी के खिलाफ कंधा से कंधा मिलाकर संघर्ष करके मैदान में आएंगे। वह दिन अब दूर नहीं जब डीवीसी इस क्षेत्र के विकास के लिए मजबूर होगा। उसे इस क्षेत्र का विकास करना ही पड़ेगा, विस्थापितों को उनका अधिकार देना ही पड़ेगा।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें, जिससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।